कि कि अप्लोड किया था खोप तुम लोग को मजा आया होगा सबक्राइब के नहीं देखा वीडियो देखा नहीं ना देखा यह लड़की मुस्करा कि सज बूरें कि नहीं देखा मैं तुम लोग से आज पांच पुछूंगा ठीक है पांच में से तीन क्वेस्टेन जो है वो तो मैं अपन शेयर करेंगे पुछूंगा मैं उसका आंसर भी देदूगा तुम लोग को स्क्रीन पर देदूगा लेकिन दो क्वेस्टेन तुम लोग का होगा ओके और जो भी बच्चे वह दो लास्ट पर पुछूंगा तो विडियो में रहना पड़ेगा वह दो पुछूंगा और उसमें से कितने बच्चों लोग को मैं सुझ रहा हूं कि उसको मैं लिंक देदूगा अपने लिंक देदूगा और उनको मैं एक लिए कासा रहेगा अनिकेत मज़ा आएगा अच्छा है ना तो जो भी हम लोग को और उसके लिए ऐसा निया कि सर्चूज करेंगे मैं जितने भी आंसर आएंगे ठीक है मैं हम लोग पहले बैस पोर चूज कर लेंगे वाई वेनेज़े थे फिर हम लोग वोटिंग कर लेंगा हम लोग करेंगे फोटोग्रैफ के लिए उस लोग को एक्स्रोजीव ली भूलाया जाएगा तो हम लोग आज करेंगे वाज पांच हम लोग नहरी सबसेब करना चालू करते तो सबसे पहले तो हम लोग को मैं आप लोग को वो दो ठोक वेस्टन बता दू कौन से हैं यह क्वेस्टन समनों कल पड़े थे ठीक है था तो जहां तक हम लोग ने कर लिए तो पहला प्रेशन यह था कि फ्री फेज़ेश का तो आप लोग किया है डेफिनेटली फ्री फेज़ेश आप रहे प्रको पटाक से बताओ इस त्री फेज़ेश ऑफ रिलेक्टिशन से प्रस्टेश ग्रांट मदर बिपोर ही लेफ दा कंट्री तो स्टडी अब्रॉट आपको पता है थ्री फेज़ेश कौन को से होंगे मतलब उसको फादर का जब आया में नोटिस की मतलब उसको फर्स फेस हो गया जब उसकी ग्रांट मदर उसका टेप क्यार करती थी फर्स फेस हो गया ना यहीं बोलना चाहरे हो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करोगी तुम्टूम तुमा नहीं करोगी तो है जब उनिवर्सिटी में चला गया सर तब वो दादी से मतलब पूरा मतलब क्या बोलते हो रिष्टा मतलब पुरा टूट गया मतलब जो जो लिंक था सर जो पूरा वो पुरा टूट गया बिल्कुल बहुत अचा आंसर या तुम्ने ठीक से सुना नहीं क्या बोल रहा है इसके पहले तीन फेस होंगे ना बटा अना बिफोर ही लेफ्ट अच्छा अंसर दिया तुम्ने पहले कैसे तुम अभी महनत कर रहे हो तो फर्स्ट आंसर होगा था थ्री फेस्ट वेरास फॉलोउस फेस्ट क्या होगा अज़ बनी उस तो स्वेथा था ग्र्ण्मदर टोली डिपंडेंट रहर था खांके और इस पंडेंस वें तुल बिल्कुल पसंद नहीं था सब्सक्राइब तो अब उसको अलग रूम मिल गया तो आप ग्राइब मदर उसके संग सोती भी नहीं थी और एक दौनों के अंदर में डिफरेंगा अदर में काफी सेक्लिजन हो गया काफी वो गुद्धे से दूर हो गया तो थी फेजसे वेरस फॉलोज ठीक है कुम-कुम सब्सक्राइब कर दे रहे थी क्योंकि वह हिंदी स्कूल में था अब वह इंग्ली स्कूल चला गया तो मतलब उतना लिंक नहीं रहा वह कुछ एक्स्ट्रेन नहीं कर पाती थी वेरी गुड़ और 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 पसंद नहीं था दादी मा को क्या बात है कॉंपटिशन तगड़ा चल रहा वही दोनों पढ़के आया है वेरी कितने क्वेस्टें ते सरकार तीन और आंसर कितने सरकार दो लेकिन अच्छा तो तीनों रीजन हम लोगों सावज में आ गया वेरी गुड़ अनिकेत और कुंकुं पहला रीजन क्या था अच्छा मैंने ना तुम लोगों को या आंसर बताए नहीं अभी तक ना बहुत सारे बच्चों लेंगा अपने अच्छे से बताया कि आप दादी उसकी हेल्प नहीं कर पा रही थी उसके स्टडीज में तो वह उनको अच्छा नहीं लग रहा था आप लोग याद रखिएगा आप लोग को फ्रेजस यूज करने पड़ेंगे तो यह आंसर पूरे लर्न होने चाहिए अनिके तुम बहुत ही अच्छी बिहारी में आंसर दे रहे हो अच्छी बात है यह आंसर लेकिंग्लिश में देने पड़ेंगे कि नहीं क्या बोलते हैं बोश्पुरिया में नहीं नहीं पड़ा इन्थी में पड़ा रहे हैं इंग्लिश में नहीं पड़ा रहे हैं थे तौ ऑफूर्ट इन्वेस ग्रांगने चाहिए अप्टर पेंगे वह कुल और लगा तो थ्री वेस इंविस ग्यांड मदर स्पेंट थाई डेज वेनी गुरूप कैसे वो अपना थीन बिताती थी तादी मा कैसे कैसे जल्दी बताईए कि जल्दी पताई स्पेरोस को फीड करती थी और उनके पास एक स्पिनिंग वील था चर्खा वो चलाती थी और प्रेयर करती थी और क्या करती थी वो तो यह तीन क्रेस्टेस अपने डिसकस कर लिये तीनों के आंसे मेरे पास हैं आपको चाहिए तो इसके दुर्द कऱों ब्रहरा हैं अभी है कंप्लीट निये हैं तो इसको मैं डिवलाप कर करते हैं चाप्टर को रीड करना लेकिन उससे पहले एक चीज़ और याद रखना है हम लोगों की क्या करना है निकेत हम लोगों को यह करना करना यह सब करना आप लोगों करते रहिए और सरके व्यूज भड़ाते रही नहीं बढ़ाईएगा तो सर वापस नहीं आएंगे यह दंकी है देनी पड़ती है करी तो सब बढ़ा करने सको हम लोग लेखने मासानी हो जड़ा सब को लिख रहा है कुम-कुम अराम से ओके सेकंड पाट वैन डिसाइड इसाइड टो गो अब्राद फॉर्दर स्टडीज आ वस शूर मैं ग्रान्मधर वोड़ बी अपसेट और उसको ऐसा लगा कि दादी बहुत दुखी हो जाएगी कि बच्चा जा रहा छोड़ के अच्छा इसका क्या मतलब हो और एच वन पुद नेवर टेल इसका क्या मतलब हो तो उसको ऐसा लगा मैं पांस साल के लिए जा रहा हूं लॉट कराऊंगा दादी बीले ना मिले तो एच वन कुद नेवर टेल पाट मैं ग्रानमदर कोड़ सी वस नॉट इवन सेंटिमेंटल लेकिन मेरी दादी को तो कुई फरक नहीं पढ़ रहा मैं जा रहा हूं आपना माला जपए ही जा रही है कि साइलेटली सी किस्ट मी माइ किस्ट मैं फोर हैड और लेफ आई चरिस्ट इस परहाप्स लास्ट साइन और फिजिकल कॉंटाक्ट बट्वीन अस दादी ने उसको अब बच्चे को पोते को एक बहुत प्यार से पुच्छी करी एड़े क्या बलते हम लोग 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 ठीक है चुमा अच्छे मात्यरी तो अनिकेट कर एनीवेश थोड़ा बात कॉमेडी भी होना किये ना कॉमेडी नी तो मजा नीए तो उन्हों ने उसको प्यार किया ना तो बहुत प्यार से पैशनेटली किस किया बच्चे के सर पे तो उसके सर पे दादी का लिप्स का एक थोड़ा सा ऐसे कहा रहा है वो साइन जैसे मनें इंपरिंट थोड़ा सा उनका पड़ गया और उसको ऐसा लगा कि साइड ये आखरी कॉंटाट है उसका और दादी का मनें वही वस एप्सुलुटली कंविंस कि वैन इस गों बाक दादी इस नॉट गई तो डादी अगें बट ऐसा कुछ हुआ नहीं ठीक है बट डाद वस नॉट सो आफ्टर फाइव यर्ज आ केम बाक फोम एंड वस मेट बाए अधर पांस साल के बार वो जब लॉट गया है दादी वही थी दादी उतनी ही दादी एक एंच भी बुडी नहीं वैसी की वैसी सेम टू सेम डादी देर दादी इस लाइव थी वाइल सी चलते हैं वाइल सी फेट लॉंगर अनुट फ्रिवलेस रिविट और जब वह में आया तो दादी का सबसे अच्छा दिन क्या था अपने स्पैरो के संग उन्होंने चुडिया को पारो को अपना लाइफ का हिस्ते बना लिया हिस्ता ब प्रिवलेस रिव्यूग्स का मतलब क्या हुआ जादी लोगों देखा है वो जानवर लोग से भी बात कर लिते हैं पस्वाइब कर लेते हैं बैठो लोग खाओ बदमासी क्यों कर रहा है ḩपेरोगों को डाठ रही है, प्याद से डाठ रही है. कोई स्पैरो आके उनके कभी शोल्डर में बाठ जा रही है, कभी को उनके पैर पे बाठ जा रही है, और वो उनको डाख रही है स्पैरोς, after has सुन रही उनकी बाते और तुमको यह बड़ा अजीब लगेगा कि बहुत सारे लोग अपने जानवर से इंटराक्ट कर लेते हैं और इंटराक्ट जानवर लोग सुनते भी हैं उनको समझ में भी आता है डॉक्स कास करकी डॉक्स तो इतने क्लोज जाते हैं अगर सबसक्रों के मालिक को तुम ऐसे सिस्टर के बहुत तो मेरी ममी ना कभी-कभी उसको श्टिकर मारने के लिए उसे दिखाने के लिए तो वह भीच मा जाता था और यहांन्य को एसे गर ते पर गिर के आई प्यार से स्कोल्ड कर रही थी कि ये बदमासी मत करो चलो खाओ एक रिलेक्शन उनका स्पैरो के संग बन गया था ठीक है यह बहुत इंपोर्टेंट है इसका बहुत बड़ा सिग्निपिकेंस आगे आएगा इन दाइव नहींगा चेंज के मोवर हर लेकिन साम तक उनके उपर सिंग नहीं लाइब तो दो औलग करी दादी पहला काम करी और दुसरा गाना कारी और उनने क्या करें लिए जिसको रहे हैं उन्हें पीटे है मूजिक तो निकल ने रहा है पुराना तूता marketing सबस्क्राइब फॉलक, कहीं मने पुराना सप्राइब गोटक लैजिंग कॉठा की बहुत नहीं और उव есको डिला पेटेब में तूता हुआ कंडिशन में है लेकिन वो बजाये जा रही और गया जा वापस आते हैं ना अजीमों सा सहंसा धंधंधंधंगा उस तरह का गाना-गारिया से कोई पता नी कौन वारियर वापस आया है कितना मज़े आता है पीछे से बैक्गरांड म्यूजिक भी लगाते हैं तुम ठीक से एडिटिंग नहीं करते हैं बहुती बेकार आद्म हैं कैर अजीमों प्रेयर नी कर रही है और गाना बजा रही है तो उनको रोकना पड़ा कि दादी रुख जाओ यार हो गया बहुत अब रूप चाहिए तो राइटर क्या बोल रहा है यहां पर ऑथर क्या मुल रिख पहली बार मेरी लाइव में ने अप्नी राइफ में देखा कि वो प्रेयर नहीं करी उसमांगे देन संदुन है the next morning she was taken ill obviously अगला morning क्या हुआ वो बीमार पड़ गई it was a mild fever and the doctor told us that it would go अलका सा बुखार था बेशी बुखार नहीं था doctor को दिखाया doctor भला चोटा मोटा है ठीक हो जाएगी कल तर कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है but my grandmother thought differently लेकिन grandmother का sixth sense differently बात करा था she told us that her end was clear उन्होंने बता दिया कि मेरा टाइम आ गया है अब मैं बेशी दिन नहीं गया she said that since only a few hours before the close of the last chapter of her life she had omitted to pray अब उन्होंने बोला कि बस मैंने प्रेय इसी के लिए बंद कर दिया था कि मुझे मालूम था कि मेरे life का last chapter आ गया है बने अब मैं और दिन नहीं रहूँ and she was not going to waste any more time talking to us this is again a very very important line और उन्होंने clearly बोल दिया अपनी family members को कि तुम लोग सब यहां से चले जाओ मुझसे बात मत करो मैं प्रेयर नहीं की हूँ कि अब मेरे को तुम लोग से और बात करना भी नहीं है क्यूं लगता है तुम लोग को उनको बात नहीं करना था कि लगता है तुम लोगों बात नहीं करना था और यूट्यूबर जितने भी लोग यह वीडियो देख रहे हैं जो भी सीबेसी के नए बैक्च प्लीज सब्सक्राइब करो सर्पोर्ट करो ठीक है लेकिन तुम लोगता था वो बात करना छोड़ दी प्रेंट के प्रेंट करें और आपको अगर लगाव नहीं रहेगा तो आप वने स्पिरिट्स के लिए अच्छा होता है तो साइब बिकॉज हिंदू के माइतलोजी के हिसाब से वो चल रही थी, तो हो सकता है क्या नामे उनको अकेले में रहना था, ठीक है, तो भी प्रोटेस्टेट उनके परिवार वाले सारे प्रोटेस्ट करें नहीं, हम आपको अकेला कैसे छोड़ देंगे इस ताइम पे, रोजरी फेल, और इससे पहले हम लोगों मालूम पड़ता, उनका जो लिप्स था, वो बोलना बंद कर दिया, और उनके हाथ की जो माला है, वो उनके हाथ से छूट गई, ठीक है, अपीसुल पैलर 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 का मतला होता है, फेडिंग उपैलर, आस्ते आस्ते उनका जो ठीक है, विलिप्ट हर ओफ देट और उनके हाथ जो पर चड़ा दिया गया, आफर फ्यू आज अपर प्यू आज अपर प्यू आज अपर आज अपर आज आज वोगों लगा नहीं तैयारी करनी पड़े की इंपो लेके जाना होगा, तब लो रूम से भार निकलके दादी क लेकिन वहाँ पर क्या हो, इन दा इवनिंग वेंट तो रूम वित अ क्रूड स्ट्रेचर मतलब, तुनको पता है न हम लोग के जब डेट बोड़ी को हम लोग कैसे लेकर जाते हैं वो लकड़ी का बनाते हैं तो बहुत प्रूड होता है, वो लकड़ी का बान बान के बनात और सिनारियो भी कहा है, सन आस्ते आस्ते ढल रहा है, उनके कमरे में सूरज की रूशनी आ रही है, टिक है, वे स्टॉप्ट हाफवे इन दा कोटियाड, और ओवर दो वेरेंडा, इन रूम, राइट अप टू वेर सी ले डेड, और स्टिफ रप्त इन रेड श्राउड, थ तो आँज इस प्यार था, और स्टॉप को रेलाइज भी हो गया कि दादी नहीं है, तो सब लोग वहां पर बैठी थी, और आटली ने पूनीब इस ऐसा लग रहा है था, कि उनके लिए मून कर रही है, टिक है, टोच्छ नो चिर्पींस, और कोई आवाज भी नियु कर रह we felt sorry for the birds and my mother fed some bread for them इन लोगो ऐसा लगा कि दादी नहीं है तो उनको खाना कौन खिलाएगा साइध बर्ट लो भूकी होंगी और वो लो मिस्स कर रही होंगी दादी को कि खाना कौन देगा आपसे उनको ब्रेड नहीं खाना था उन्होंने देखा भी नहीं ब्रेड के तरह एक है वेन वी कैरेड माई ग्रैंड मादर का कॉप्स लेकर हम भाहर निकले सारे की सारी स्पैरोज अपने आप वहाँ से उर दे जब नेक्स मौनिंग हम वापर गए तो क्या नमे स्पैरोज ने इतना उनसे अमोशन आटाश्मेंट हो गया था अब यह बहुत दुख का बात है यह मैं तुम लोग को बताना में चाता हूँ एक हो इसमें और पोएम है तुम लोगा इस को ढallen से खा Exact को ँदी की जरुवत तो दादी के संग रहता था जैसे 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 जरुवत कम होती गई वैसे वो दाधी से दूर होता उनको ज्यादा प्यार करते हैं इसका मतलब यह है कि दादी एक अच्छी विमिन होंगी तभी तो स्पैरो प्यार करती है लेकिन दादी ने लास्ट में क्या बोला मैं तुम लोग के संग अपने लाइफ का लास्ट बिताना नहीं चाहते हैं लोग रोती है कि मेरे बच्ने लोते हैं लोग जो जुँक जाते हैं कि बहुत सारी दादी आदी होती हैं जो बहुत स्ट्रॉंग विल्ड होती हैrente बहूस अद्वो है तो थोड़ी एमोश्नल ज्यादा होती है I don't know तुम्हारी दादी कैसी है पर खेर जो भी है जो दादी आपसे बिसी इंटराक नहीं करती उनको भी आपका प्यार चाहिए और जो दादी के सामशनल रहती है उनको तो प्यार कही है ऐसा नहीं हो कि बाहर के लोग ज्यादा प को पर बर्डडन होंगे हम लोग भी किसी को पर लाइबिलिटी होंगे उस टाइंग चैप्टर जरूर याद करना कि सब्सक्राइब लोग से दूर हो रहे हैं अभी हम लोग से दूर हो रहे हैं अभी हम लोग पसंद नहीं है क्या दादी कर रहा है मुझसे बात कर ले मैं तुछ सब्सक्राइब करेंगे लेकिन इसके बार वो जरूर देखना है अब दो क्वेस्टन मैंने बोला आप लोग के लिए तो दो questions जो मैंने आप लों को बोले थे लेट मी चेक कहां गए आएज रहारो यह तीन questions अपने discuss कर लिए यह दो questions है पहला क्वेशन है कि ग्रैंड मदर जो है उन्होंने और बिहेवियर करना चालू कर दिया ना कुछ और था उनके बिहेवियर ना यह तभी मैंने समझाया तुम लोग को क्या हुआ था इसे के लिए मैं रुका भी था तुम लोग को जारा हिंट देने के लिए ठीक है एक और प सब्सक्राइब करेंगे और वोटिंग करने के बाद क्याना में हम लोग चूज करेंगे और जो दो बेस्ट आंसर होता है तो नेक्स एड़े हम लोग आपको साथ बजे लिंक बेजेंगे साथ बजे एक है और लिंक भी बेजने के बाद दो जनको लिंक भी तो मैं भी इदर आगया है और बाकी बच्चे भी बहुत सारे लोग चले गए करना है तो कर सकते हैं किसी को नया बैच में से जोएन करना है तो कर सकते हैं तो क्या पूछना है क्या चीज में कहीं प्रॉल्म हो रहा है तो लेट उस डिसकूस डाट अब सबस्क्राइब नहीं है सबस्क्राइब लोग बीना पता नहीं मैं क्या देख रहा था वो एक तो क्या आजकल नहीं चल रहा बता हो नहीं कि पता नहीं क्या रहा स्टडी विट मी एक लड़का पढ़ाई करता है बिना कुछ बोले वह पढ़ता रहता है बारा-बारा गंठाक और वह लाइप करके पढ़ता रहता है और सब लोग उस पर देख रहे हैं उसको पर आफुच्छा ही होगा इस बार तो नहीं हो पाया हम लोग करते हैं हम लोग करते हैं करते और करते रहेंगे जब लोग के सारे बच्चे पढ़ते रहेंगे तक लेकिन लोग का बैड लग है तो बोड नहीं हुआ है लेकिन जब रहेंगे टेंशन मतले ना बारा से तीन कितना बज़े रात को बारा से तीन बज़े तक मैं जगा रहता हूं सारे बच्चों के संग पढ़ता रहता हूं अब को सब कुछ पढ़ाता रहता हूं अना सब लोग हम लोग वाट्सप में अभी तो वाट्सप में चल दा था लास्ट यह से एक साल पहले वाट्सटाप में चल रहा था गुरूप हम लोग बना हुआ रहे तो दो क्वेस्टिन फिर से मैं बोलू कॉल सा दो क्षिन था ओड़ और क्या कुम-कुम वेरा यू गए यह और वेसे वह कर रही थी और जब फॉस्ट इस पो क्रेंड मदर जस्ट विपूर सिब्सिट से डाइट क्या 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 है उसने माला लाज अपना चौड दिया था हां और और शॉप को फीड करना छोड़ दिया था नहीं नहीं लेकिन एक और काम किया दोनों ने बहुत और काम किया दोनों ने सब्सक्राइब को बुला के वो गाना गा रही थी यह वो कभी कि नी सी डिन्ट लाइक अल दिस गाना उनको पसंद नहीं था लेकिन फिर भी उन्होंने सब लाति को बुलाया ड्रप जाया तबला बजाया अना हरे हरे कर गणा गारी यह कुम कुम प्रिया तुम तो पूरा सर कभजी ए कघरा दोगा संदर इष ने प्लेशना पॉल गई री बाग इसका क्या आंसर तेंगे तो वे इंच पारोविश्पेस्प्रोवश्टीर सारो वे झाहर विड्वार्व दाइट अधिए अधिए और फॉन द आवे सो सर आपने अधिए थे अधिग यह यह जो दो इंड़ी पीजिए अधिए पॉर्टन जिस यह गया दे अधिए इस आंदेट दग्राग एंधे इस वांदेट दोडिए अधिए डर्स या रिख कर रहे थे कोई से आवाज नहीं कर रहे थे ऐसा लग रहा था कि मून करने के लिए बैठे हुए है और जब ऑथर की मदर ने उनको आफर किया वो दूसरे दिन क्या हुआ मौनिंग में जब हम लोग ने सफाई की तो वह सारे ब्रेट कम वैसे के वैसे थे यहाड एक टुकड़ा उसका नहीं को लिखना पड़ेगा इन्यों आंसर बढ़िया से लिखना और दो पेस्ट आंसर्स जो होंगे उसको हम लोग क्या करेंगे निक है जब मिलेंगे याद organs yatã करना है Lai kanama करूंट करना है अभी तो मेरें पास मेरें अब नहीं को विडियो करका लिए अपके लिए बडिया से घर नॉठ से बीटल कॉट्वर्टै एर्ट्फरेट एक अव लिडी इसका that's tidak रिखाल से मैं आज बैठूंगा राथ को लेकर इसका पुरा कम्प्लीट करूंगा और उसके बाद यह नोट्स आपको मैं भेज दूंगानी के दिन को ठीक है आप उसको पढ़ लेना पढ़के पुरा लर्न करके जैसे रेडी हुए ते लास ताइम वैसे हम लोगों करके ब्र पर उसमें 30 मांस का लिटरेचर पोजिन होता है और बाखी 50 मांस का लांगविज पोजिशन होता है जिसके अंदर ऐसे लेटर जो है सब कुछ वही चीज़ें जिसे वहाँ पर होता है तो लेकिन एक पीपर होता है एक और अगे की वह बहुत ज़्यादा बोरिंग है लेकिन वह आप लोग बड़े हो ना तो अब वह राजा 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 राणी कहानी तॉनों मरगे खतम गानी वह सब नहीं आएगा अब आप लोग को थोड़ा एक्स्प्लोर करना पड़ेगा आप लोग आपको समझना पड़ेगा ऑथर क्या बोना जाता है तो यह जो स्टोरी है अभी जो इनको नोनों ने लिखी यहां पर क्या नाम है मिस्टर कुछवन सिंग लेकिन स्टोरी में एक मेसेज है जो आपको बताना चाहते है और वो मेरा काम यह है कि मैं आप लोग को बता हूँ और यह आप लोग लिए बहुत इंपोर्टेंट है कि आप लोग जब कुछ स्टोरी लिखो आपको लिखना चाहिए जब आप लोग स्टोरी लिखो तो आप लोग समझना समझो कि क्या होनी चाहिए इस्टोरी और कैसे हम और उडियोंस को कुछ सबसे बड़ा सबसे बड़ा इंफोर्मेशन जो था वो यही था कि वी शुट टेक केर ऑफ एल्डर से कचाहिए वो मम्मी हो पापा हो जो की मैं बोलना नहीं चाहरा था मेरे ताउजी जो है अप नहीं रहे दुनिया में लेकिन वो बीमार होगे ते काफी तो मुझे और उ सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है यह चोटी-चोटी कीज़े होती है ना जो आपके लाइफ में रह जाती है पिर आप मिस करते हो यार अब कि घया चाहरा यह फोड़ा थाएएँ तुन देखने का मन नहीं का ट्रहने कर दो हम इसन जो इन्यूस पिपरेंगा मन निकार रहा है डिप्रेसिंहें गुरा निच्छिवधांग को यह निव पारख सकते पक्र आप अच्छते यूँद यह वीगार तर नीव आशा को तो यह बहुत ही अभी खुश्वन सिंग का जो सोड़ी है यह अभी इंदम राइट टाइब है इतना इमोशनल नहीं करूंगा मैं तम लोगो दो जन को चांस मिलेगा अरे रो मत कुमकुम इस लाइफ गोज ऑन ठीक है कुमकुम के घर में भी सब लोग अभी बीमार हैं तो प